So greetings friend, welcome again in my new fresh video. जैसे कि आप जानते हैं ये tkinter की सीरीज है और इसमें हम प्रोजेक्ट बना रहे थे और आज मैं इस बात करूंगा कि अगर आपको ये प्रोजेक्ट देना हो किसी को तो आप कौन-कौन सी उसे फाइल देंगे। तो सबसे पहले आप वो फाइल देंगे, यानी कि आपकी अगर कोई इमेज यूज़ हो रही है इसमें तो आपको उस इमेज को देना है। अगर कोई डेटाबेस आपने अटैच कर रखा है, डेटाबेस अगर आपने बना रखा है उससे रिलेटेड, तो आपको वो डेटाबेस की फ़ाइल देनी है और जिसमें प्रोग्राम लिखा है वो फाइल देनी है और उसके सिस्टम में Python को इंस्टॉल करा देना है और सिंपल सा वो बंदा इस फाइल को रन करेगा और उसका ये प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। तो बेसिकली ये ओवरव्यू वीडियो है, अगर आपको किसी को देना हो, किसी को समझाना हो कि हमने भाई साहब ये प्रोजेक्ट बनाया है, तो आप उसे दे सकते हैं ये तीन फाइलें, और ये तीन फाइल देते ही आपका काम हो जाएगा। तो जैसे ही इसमें मैंने काम करा था तो सबसे पहले यहाँ पर एक एंट्री बटन है, तो इसमें मैं कुछ भी दे सकता हूँ नाम, जैसे मैंने यहाँ पर नाम दे दिया मन्नू, और यहाँ पर मैं अगर इसकी एज दूँ तो सपोज मैंने इसकी एज 17 दे दी और मेल है, और यहाँ पर एसी और नॉन एसी में से तो मैंने नॉन एसी सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर लैंग्वेज में मैंने Python सेलेक्ट कर लिया। तो ये क्या-क्या चीज़ें हैं, ऊपर एंट्री फील्ड है हमारे दो, और यहाँ पर रेडियो बटन है। रेडियो बटन हमारे पास एक चॉइस देता है, यानी कि या तो मेल है या फीमेल, एक ही चीज़ होगी तो सेलेक्ट कर सकते हैं। ये कॉम्बो बॉक्स है, यानी कि ये लिस्ट हमें काफ़ी सारी लिस्ट देनी है, अगर मैं और उसमें से खाली एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर मैं बात करूँ, मेरे पास 50 तरह के रूम है, यानी कि डुप्लेक्स भी है और तरह के तरह के हैं, काफ़ी सारे रूम है एसी नॉन एसी के अलावा भी, तो मैं काफ़ी सारे दे सकता हूँ क्योंकि उसमें काफ़ी सारे रेडियो बटन बनाना मेरे लिए सिरदर्दी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक लिस्ट बना दूंगा। अभी मैंने इसमें दो ही ऑप्शन चूज़ करे थे तो इसलिए ये है। कोई सेलेक्ट कोर्स मल्टीपल मैंने यहाँ पर चेक बॉक्सेस दिए हैं। चेक बॉक्सेस क्यों दिए हैं? चेक बॉक्सेस मैंने यहाँ पर इसलिए दिए हैं, मान लिया वो दो कोर्स में एनरोल कर रहा हो तो वो दोनों को सिलेक्ट कर सकता है, क्योंकि कॉम्बो बॉक्स में और रेडियो बटन में मेरे पास ये फैसिलिटी नहीं है कि मैं दोनों ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकूं, तो यहाँ पर चेक बॉक्सेस है। इसके बाद अगर मैं इसे सबमिट करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर पॉपअप आता है और वो पॉपअप मेरा, अ, आता है टी के मैसेज बॉक्स की वजह से, और यहाँ पर मैंने इंफॉर्मेशन का साइन यूज़ करा है तो यहाँ पर इस तरह का पॉपअप आ रहा है। अगर मैं एरर कर लेता तो वहाँ पे क्रॉस आता, और यहाँ पर मैंने टाइटल दिया इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पर मैं इसे ओके कर देता हूँ तो मेरा डेटा सेव हो चुका है और मुझे पता लग गया हाँ भाई मेरा डेटा सेव हो चुका है। लेकिन अगर मैं इस डेटा को देखना चाहूँ तो यहाँ पर शो बटन का यूज़ हो रहा है। जैसे मैं शो पर क्लिक करता हूँ तो मेरे यहाँ पर फाइल आ जाती है शो की, और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि मेरी यहाँ पर, अ, फाइल आ गई और सारे डेटा यहाँ पर फैच होके आ रहा है। तो इस तरह से मेरी नई विंडो आई है, इसमें मैंने सिंपल सी एक कमांड लिखी, जैसे मैं शो को दबाऊंगा तो एक नई फाइल खुलेगी और यहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ पर इसके बाद एग्जिट बटन है, तो एग्जिट बटन का क्या काम है कि प्रोग्राम क्लोज कर दो, बंद कर दो। तो जैसे मैं एग्जिट दबाऊंगा मेरा प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। तो मैंने एग्जिट दबाया तो प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। एग्जिट बटन का सिंपल सी कमांड थी रूट डॉट क्विट। तो ये था मेरा ओवरव्यू प्रोजेक्ट का कि मैंने क्या-क्या काम करे हैं और मुझे अगर किसी को प्रोजेक्ट देना है तो किस तरह से देना है। तो मिलेंगे आपसे एक और फ्रेश सीरीज़ में नए प्रोजेक्ट्स के साथ, एक नई लैंग्वेज के साथ, और इससे भी हम एक्सटेंड करेंगे नए नए फीचर्स के साथ। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलेंगे आपसे एक और फ्रेश वीडियो में। Thank you.